यहाँ पर अभिमन्यु कुमार पूछ रहे हैं कि सर मन और बुद्धि में क्या फर्क है? <laughs> भाई यहाँ पर मैथ्स पढ़ा रहा हूँ, अध्यात्म के विषय में थोड़ी ना पढ़ा रहा हूँ। लेकिन खैर आपने पूछा है तो जवाब देने का प्रयास करेंगे, क्योंकि सवाल पूछना भी अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। ठीक है, मन और बुद्धि में क्या फर्क है? हाँ, इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है, क्योंकि कुछ लोग ये कहते हैं कि जो मन करता है वो करो, सब अच्छा होगा। तो कुछ लोग ये कहते हैं कि दिमाग से काम लो। तो भाई किससे काम लें कि ज़्यादा बेटर रहेगा, मन से करेंगे वो या फिर बुद्धि से करेंगे वो? क्या ये दोनों चीज़ें सेम है या फिर अलग-अलग है? कंफ्यूजन तो है यहाँ पर। तो चलिए उसको हम स्पष्ट कर ही देते हैं, अब इससे यहाँ पर हटना पड़ेगा। ठीक है, क्या है मन और बुद्धि? एक तरफ है मन और दूसरा तरफ है बुद्धि, जिसको आप नॉलेज, ज्ञान, दिमाग कह सकते हैं। ये हैं। अब इसमें मतलब बहुत ही बारीकी से आपको चीज़ों को समझना पड़ेगा, तो शायद सही ढंग से समझ पाएंगे। ऐसा कहा जाता है, ऐसा कहा जाता है, भाई सीधा खिंचाओ ना, टेढ़ा मेढ़ा क्या कैसे रह जाता है। ऐसा कहा जाता है कि मन का फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं है, नो फिजिकल एग्जिस्टेंस। मतलब यहां पर यह है कि भाई मन को आप छू नहीं सकते हैं, पकड़ नहीं सकते हैं, मतलब वो कोई चीज नहीं है। ठीक है, बस मन मन है, लेकिन क्या है, किस तरह से दिखता है, ये किसी को पता नहीं है, अभी तक इसका खोज नहीं हो पाया है। लेकिन अगर हम बुद्धि की बात करें तो इसका फिजिकल एग्जिस्टेंस है, फिजिकल एग्जिस्टेंस इज अवेलेबल या फिर प्रेजेंट, जो भी आप बोलिए। ठीक है, मतलब बुद्धि को हम छू सकते हैं, पकड़ सकते हैं, देख सकते हैं, ऐसी बात है। जैसे कि ये दिमाग क्या है, एक तरह का बुद्धि ज्ञान है। जैसे कि ये आगे वाला अग्र मस्तिष्क हो गया, ये मध्य मस्तिष्क हुआ, ये पश्चिम मस्तिष्क हुआ। आगे वाला मस्तिष्क का काम है सोचना, समझना, याद रखना। ठीक है, अगर कोई चीज़ हम देखते हैं तो किस तरह से दिख रहा है, तो पुराना सूचना भी यहीं पर संग्रहित होता है अग्र मस्तिष्क में। फिर ये पश्च मस्तिष्क जो देख रहे हैं, पीछे वाला मस्तिष्क, उसका काम है शरीर का संतुलन बनाए रखना। ये जो आप ये मध्य मस्तिष्क मस्तिष्क देख रहे हैं, ये मतलब कि मन को विचलित करना। ठीक है, जैसे कि इमली आप देखें तो मुंह में पानी आ गया, ठीक है, हृदय की धड़कन जो है उसको भी हम अपना रोक नहीं पाएंगे। तो बहुत सारी अनैच्छिक क्रियाएं हैं जो मध्य मस्तिष्क के द्वारा कंट्रोल होती है। खैर, तो बस ये आपको समझना है कि भाई मन का फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं है, बुद्धि का फिजिकल एग्जिस्टेंस है। इसको हम रियलिटी में देख सकते हैं। इसीलिए साइंस जो है बुद्धि को मानता है, मन को नहीं मानता है। बोलता है केवल बुद्धि है इंसान के पास, ये मन वन ये कोई चीज नहीं है, ठीक है। क्योंकि भाई साइंस उसी चीज को मानता है जिस चीज को लेबोरेटरी में ला करके, ठीक है, प्रयोगशाला में ला करके परीक्षण किया जा सके। बात भी हकीकत है भाई, अब साइंस को ये करना ही पड़ेगा भाई, जो अध्यात्म वाली चीजें हैं उसको तो नकारना ही पड़ेगा। जिस दिन साइंस भी अध्यात्म वाली चीजों को अगर जिस दिन सही मानने लगे तो फिर साइंस का भी जो ये डेवलपमेंट है उसमें फुल स्टॉप लग जाएगा। ये बहुत बड़ी बात है, साइंस को मानना ही होगा। अध्यात्म वाली चीजें जो हम लोग मानते हैं कि भाई ईश्वर होता है या फिर ये मन होता है तो भाई ऐसा होता है, किस्मत होता है, ये साइंस नहीं मानता। साइंस रियल चीज को मानता है, प्रूव करके दिखाता है, ठीक है। और वो करना भी चाहिए, ये सब मानना नहीं चाहिए साइंस को, ठीक है, उसका मजबूरी है, मानेगा तो फुल स्टॉप लग जाएगा उसकी प्रगति में। खैर, अब यहाँ पर दोस्तों बात तो हम आपको बताए थे कि भाई चलो साइंस नहीं मानता है, लेकिन ये भी कहा जाता है कि जहाँ पर विज्ञान का अंत होता है वहाँ से नहीं, हाँ, जहाँ जहाँ पर विज्ञान का अंत होता है वहाँ से आध्यात्मिकता की शुरुआत होती है, ये भी कहा जाता है। लेकिन खैर मन जो है हम लोग बार बार प्रयोग किया करते हैं, तो क्यों करते हैं उसको समझना जरूरी है, और बुद्धि का प्रयोग क्यों करते हैं। देखिए अगर रियलिटी में देखा जाए, साइंस को अलग जगह में रखिए, ठीक है, क्योंकि साइंस मन को नहीं मानता है, लेकिन हम एक पल के लिए मान लें कि मन भी है और बुद्धि भी है, ठीक है, क्योंकि जब दोनों के बीच हम बताएंगे तो आपको ये महसूस होगा, फीलिंग्स होगा कि हाँ भाई मतलब ऐसा तो होता ही है, ठीक है। देखिए दोस्तों, मन को जो है ना, मन ऐसा चीज है कि भाई मतलब जिधर जाएगा, मतलब जिधर जाना चाहेगा उधर चला जाएगा, मतलब आपके वो बस में नहीं है, ठीक है। आपको कभी मन करेगा यार थोड़ा सा आइसक्रीम खा लेते हैं, तबीयत खराब है फिर भी मन कर रहा है कि आइसक्रीम खा लेते हैं, तबीयत खराब है आपको लग रहा है नहीं यार थोड़ा सा ये खा लेते हैं, मतलब मन आपका करेगा, ठीक है, मन आपका कुछ भी कर सकता है, लेकिन वो करना है कि नहीं करना है ये बुद्धि पर, आपके विवेक पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो यही सब फर्क है। मन आपको विचलित करते रहेगा, मन बहुत सारी चीजें आपको बताएगा, लेकिन बुद्धि रियल चीजों को वहां पर छंटनी करेगा। जैसे कि मान के चलिए आपको जो है एक शहर है ए, और ए से बी शहर जाने का आपको मन किया, ये मन का काम है भाई, जाने का मन, अरे यार वहां जाते तो शायद बहुत मजा आता घूमते घूमते, ये मन है आपका, ठीक है, ए से बी शहर जाने का। लेकिन भाई कैसे जाना है, क्यों जाना है, किस प्रकार से जाना है, किस रास्ता से जाना है, क्योंकि ए से बी शहर जाने में और भी तरह के रास्ते हैं, तो भाई किस रास्ता को पकड़ेंगे कि अच्छा रहेगा। तो ये सारी चीज़ें जो है आती है बुद्धि के द्वारा, नॉलेज के द्वारा, कि भाई हम पहले इस रास्ता से गए थे तो इस तरह से हुआ था, इस रास्ता से गए थे तो इस तरह से हुआ था, इस तरह से रा, इस रास्ता से गए थे तो ये हुआ था, ये शॉर्ट वाला रास्ता सही है कि नहीं है, लॉन्ग वाला रास्ता सही है कि नहीं है, ये सारी डिसीजन जो है बुद्धि के द्वारा होता है। अगर आप मन से चलेंगे तो मन कहेगा भैया अरे चलो ना यही वाला, भाई अगर मन के चक्कर में रहोगे तो माया की जाल में फंस जाओगे, फिर समझ में आएगा बाद में। तो मन को कंट्रोल करता है बुद्धि, क्योंकि बुद्धि जो है ये हम लोग गेन करके रखे हुए हैं कि भाई मतलब क्या सही है क्या गलत है। हम लोग सही गलत जो है ना, इसमें क्या है, जो सही गलत है वो चीजें जो हम लोग तुरंत जो है साबित कर सकते हैं, लेकिन मन जो है सही भी हो सकता है, जो आपका मन कह रहा है कर रहा है वो सही भी हो सकता है गलत भी हो सकता है। लेकिन बुद्धि में ऐसा बात नहीं है। बुद्धि में हम लोग ये जान जाते हैं पहले से कि ये सही है और ये गलत है, लेकिन इसमें हम नहीं जान पाएंगे। ठीक है, बात समझ आ रही है? बस यही सब फर्क है छोटे मोटे मन और बुद्धि में। आपका मन जो है बहुत कुछ करता है, लेकिन उस पर लगाम लगाता है कौन? बुद्धि। मुझे उम्मीद है कि ये दोनों में आपको डिफरेंस पता चल रहा होगा। यहाँ पर बुद्धि मतलब कि नॉलेज, ज्ञान कह सकते हैं, दिमाग कह सकते हैं। नहीं बोलते हैं कि अरे आपका खोपड़ी वगैरह काम नहीं कर रहा है क्या, मतलब आपका दिमाग काम नहीं कर रहा है, आपका बुद्धि काम नहीं कर रहा है, ठीक है, ऐसा बोलते हैं ना। तो वही चीज़ है एक्चुअली बुद्धि, ठीक है। इसका फिजिकल एग्जिस्टेंस है, आप ये देख सकते हैं, क्लियर। इसका फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं है ऐसा कहा जाता है। तो मुझे उम्मीद है कि आप समझ रहे होंगे कि भाई मन जो है कुछ भी कह सकता है करने के लिए, सही है कि गलत वो नहीं बताएगा, आपको माया के जाल में फंसा भी सकता है। लेकिन बुद्धि अगर आपका है तो ये आपके विवेक, आपके सोचने की क्षमता, ये सब पर डिपेंड करता है कि भाई अब ये सही है कि गलत है, ये अच्छा हो रहा है कि खराब हो रहा है, ये आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं बुद्धि के द्वारा, ठीक है। तो कोई भी काम आप करें तो बुद्धि से करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। जो मन कहता है वो आप करने लगेंगे तो भाई आप फंस जाएंगे। मन करेगा कि यार मतलब उसको अपने बस में कर लेते हैं ना, उससे शादी हो जाती ना तो बहुत मजा आता। ये मन का काम है, लेकिन कंट्रोल आपका बुद्धि करेगा कि नहीं रे पगला ना है, माँ बाप भी है, लेकर चलना है, माँ बाप के जाने बगैर हम ऐसा काम नहीं कर सकते। तो ये बुद्धि आपका वहाँ पर रोका, लगाम लगाया, लेकिन मन तो आपका कुछ और था। तो ये सब चीज़ें हैं। तो अपने नॉलेज को बढ़ाइए, ठीक है, ताकि फैसला लेने लेने में जरा सा भी दिक्कत ना हो। मन आपका कुछ भी कहे उससे कोई मतलब नहीं, मेरा डिसीजन मेरा डिसीजन होगा, ठीक है। चलिए दोस्तों।